नमस्कार मित्रों, होलिका दहन से पहले होलकाष्ट लग जाते हैं। होलकाष्ट में कोई भी शुभ कार्य नहीं किया जाता। 2022 में होलिकाष्ट कब से लग रहे हैं और कब ख़त्म है, होलिकाष्ट में क्या काम करें और क्या ना करें, ये सारी जानकारी आज हम आपके लिए लेकर आए हैं। मित्रों, होली इस बार 17 मार्च 2022 की है, जिसमें होली का दहन होगा और 18 मार्च 2022 को रंगों से खेलने वाली होली है। तो होली से पहले आठ दिन कोई भी शुभ कार्य नहीं किया जाता। हिंदू धर्म में 16 संस्कार बताए गए हैं। 16 संस्कार इन दिनों में नहीं किए जाते। इसके पीछे एक पौराणिक कथा आती है कि एक बार भगवान शिव तपस्या में लीन थे, तब कामदेव ने भगवान शिव की तपस्या भंग कर दी, जिससे क्रोधित होकर भगवान शिव ने कामदेव को भस्म कर दिया। उसी शोक में आठ दिन तक कुछ भी शुभ काम नहीं किया जाता। बाद में कामदेव की पत्नी रति के बहुत अनुरोध करने पर भगवान शिव ने कामदेव को दोबारा जीवित किया। इस तरह से इन आठ दिनों में कोई भी शुभ कार्य नहीं किया जाता। दूसरी कहानी के अनुसार भगवान विष्णु की भक्ति में लीन प्रहलाद को हिरण्यकश्यप ने आठ दिन तक, होली से आठ दिन पहले तक बहुत ज़्यादा यातनाएं दी थी और होली दहन के दिन जब होलिका प्रहलाद को लेकर होली में बैठ गई तो होलिका तो जल गई और प्रहलाद बच गए। तो इस तरह से आठ दिन तक प्रहलाद को बहुत सारी यातनाएं दी गई, इसीलिए आठ दिन तक कोई भी शुभ काम नहीं किया जाता है। आठ दिन के बाद ही कोई शुभ कार्य किया जाता है। लेकिन इन दिनों में हमें अपने इष्ट देव भगवान की उपासना और आरती पूजा विधि विधान से करनी चाहिए। इन दिनों में आप दान देने की भी कोई मनाही नहीं है, दान दे सकते हैं, पूजा पाठ कर सकते हैं। अपने इष्ट भगवान की इन दिनों में पूजा अवश्य ही करें, उसका कई गुना फल प्राप्त होता है। तो मित्रों, होलिकाष्ट में कोई भी शुभ कार्य नहीं किया जाता, लेकिन धार्मिक कार्य, पूजा पाठ से संबंधित कोई कार्य करने में मनाही नहीं है। पूजा पाठ आप इन आठ दिनों में जितना अधिक करेंगे उतने अधिक फलों की प्राप्ति होगी।
तो इस बार होलकाष्ट 10 मार्च 2022 से 18 मार्च 2022 तक है, जिसमें कोई भी शुभ कार्य जैसे शादी, ब्याह, गृह प्रवेश, मुंडन आदि संस्कार नहीं किए जाते। मित्रों, अगर आपको आज की हमारी यह जानकारी अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you for watching.